पुशेश्वर अस्थान विधान सवाच्छेतर अंतरगाज सीता घाट राज घाट मुख्यमार्ग के सोहरावा घाट चौक कमला नदी पर बने पुल तूट गया अस्थानियत त्रीबुवन कुमार ने कहा सीता घाट राज घाट मुख्यमार्ग की लड़ाई विगत सालों से लड़ रहे हैं जिसे आलोक में बिहार के मुखमंतरी नितिश कुमार जी 2021 विधान सवाउप चुनाव में सरका सिलन नियास किया था उसके बाद से समवेदक काम प्रारम करने के उपरांत विगत डेर्ड साल होने के बावजूद भी पांच परसेंट काम पूरा नहीं कर सका समवेदक की संपुर्ण लापरवाही प्रोजेक्ट मैनेजर की तानाशाही की वज़े से यह घटने का अंजाम हुआ है इस पूल तूट जाने से जिसे के मुखमंतरी नितीश कुमार जी से पूछना चाते हैं ऐसे लापरवास समवेदक जो आपके पार्टी का सदस है वैसे लोगों को इस कारे में क्यों लगाया जिस वज़ा से यह घटना का अंजाम आज चरम सीमा पर हुआ है यह पूल तूट जाने से पूरे छेतर के अंद तो किस मार्ट से जाएगा इसमें लोग समवेदक को तुरंट बरखाज करें और दोशी अधिकारी पर तुरंट कारवाई करें नमस्कार आज कुछे सरस्थान विधान सभा से बेहद दुखद सूचना पराप्त हुआ है अभी अभी कुछ देरपूर्ब सती घाट राजघाट मुख्य मार्ग के अंदर गत सोहरबा घाट जो कमला नदी पर बने पूल तूट गया है जिससे लगभग में पाँच जीला समस्तिपूर बेगु सराइक गडिया सहरसा और दरभंगा जीला का मुख्य मार्ग का सीधे संपर्क तूट गया है इस सरक की मांग को लेकर विगत सालों से लराई और अंदोलन परदर्सन किये उसके उपरांथ विधान सभा 21 उप्चुनाब में मानने मुख्य मंत्री शमबेदक जो इस काम को परारम किये विगत डेर साल होने के बाबजूद भी अभी तक लगभग में 5-7% काम भी पूरा नहीं हो सका जिस लपारवाही के बज़े से यह कमला नदी पे बने बान तूट गया है पूल आज यह पूल तूटने से लगभग में 10-15% से अधिक औ लुट गया है तरही माम हो गया है हम मान्य मुख्मत्री महदेशन रोद करना चाहते हैं कि तत्काल इस पर डैभर्जन बनाकर कार्ज को रास्ता को बाहल किया जाए और अभीलम कले नदी पर कमला नदी पर पूल को निर्माना कार्ज प्रार्रम करवाया जाए और जनताओं के तरफ से हम अनुरोध करना चाहते हैं, विंति करना चाहते हैं, कि हमारे भविस्क एक मत्र रहुत सा रास्ता है, जिससे हम लोगों को जिला मुख्याले, परखन मुख्याले जाना होता है, अचानक अभी तबियत खराब हो जागा तब जाने का कोई मार्ग नहीं ह कोई रास्ता नहीं है, हम बिंति करना चाहते हैं कि इस पर प्रत करवाई करें, धन्यवाद